आप सभी लोगों को बहुत दिनों सिंतजार था कि सर अगर इंड़क्शन मोटर हमारी आधी जल जाती है और इंड़क्शन मोटर की एक से दो कोयल जल जाती है तो उसे हमें किस तरह से वाइडनी करना होता है आज की वीडियो में हम step by step देखने माले हैं आप सभी लोगों से रिकेस्ट है कि जिन लोगों ने मेरे चैनल को सक्स्राइब नहीं किया तो प्लीज जो मेरे चैनल को सक्स्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दे ताकि इस ते की लेटेस्ट वीडियो आप तक हमें सा पह बहुआ है ईसमें चार सेट पडते हैं रनिंग चार सेट पड़ते है स्टाटींग स्टाटंग कर से एक शळइब गया था तो इसकी हम कीस तरह से वाइइन करने vara आज हम देखने ऐं एंप दिक्कत हो जाती है आपकी मोटर में मोटर मैं उसको किस तरह से बनाना है ? तो पहले, सबसे पहले हमें देखना है कि हमारी कोयल मंंद की consistent stuff आप जी जैसा तरीका है, उस तरीके से कोयलों को केस्ट कर लेजए कि आपकी बागी कोयल को यू你好 सब्सक्राइब करें तो चार सेट होते हैं चार रनिंग में चार इसका एक सेट जल गया था यानि पूरी तरह से यह काला हो गया था तो उसको में किस तरह से पहले तो निकालना होता है इसके देख पार होंगी कोईल के उपर कोईल चड होता है तो पूरी तरह से जल जाता हुँ और चिपक जाता जिससे रनिंग कोयल है उसके उपर bio पेपर चिपप जाता है उसके बनाना जो टफ हो जाता है उसमें जो है आपका नोमेक्स पेपल लगा है इस वजए से जो उपर साइड लगे था वह भी नोमेक्स लगा था तो कौइल तो जल गए थी लेकिन नहीं जला था कैसे इसको अच्छे से इसको साफ कर लेना है मैंने जो आप मेरा जो पिछ का सलाट का पिछ है पिछ इसमें जो था पिछ में गिना देता हूं एक दो तीन चार पांच छै यह जो आपका देख पार होंगे आपको मैं कैमरा नस्दीक कर देता हूं आपको अच्छे से दिखा द देता हूं एक बार यह देख पा रहोंगे आप ये वहला पीछ ओ गया और इसके बाद है ये साइड हो तो हमारी जो पीछ थी सिर्फो ही जो है आपका एक दो चार 5 6 10 शाय और ऑर 8 की हमारी पीछ में डाल दिया है ह ciek पार होंगे यह देख पा रहांगे तो मैंने अको अब सब्सक्राओंek हो इसके बाद ही हमारी क्शिणे हैं क्शच्राओं किस तरह से किस तरह से डेतको नीकालना हो गाइल काटते समय आपको ड़ेटा निकाल लेना वाली विडियू में आपको पूरी तरह से बताऊंगा कि बड़ी मोटरों को किस तरह किया चांट किस तरह किस तरह निध vrains निकालना होता है इसके बाद इसका गेज भी कर लिया है, जैसे गेज की बाद करूं तो यह हमारे पास 22,25 नुमर 15 है और इसके बाद इसकी कोईल ने बना लिया है, कोईल बनाने के बार इसको डालेंगे डालने से पहले हैं, यह इसा पहले, कि पेपर की साफाई कर लेना है, मैं आपको कई बर बता देता हूं, अगर आप पेपर की साफाई कर लेना है, तो इस समय आप कोईल नहीं डिखाता हूं वो इसके पहले जो हमारा शलाट हाई बहुत ज़ादा होगे उस कारण से यह हमारा चौर वाला पेपर है वूँद नीचे नहीं जा पाए गए क्योंकि वो चिपक जाते हैं आपस में तो यह वाया पेपर उस समय हमारा काम नहीं देगा। इस समय हमारा यह पतला वाला पेपर काम क्या एक किस स्क्राइब करना है मैं इसको weidening कर देता हूं वाइड किस तरह से करना है मैं आपको बता देता हूं मैं इसको weidening करने के लिए देख परऊंगे यह हमारा inner wire है inner wire को आपको पता ही है आपको right hand side की तरप करना होता है तो यह हमारा right hand side हो गया बाकी वाइणिंग करने वाले का तरीका अलग-अलग होता है बाकी मैं इसको इनर को जो है राइट एंड साइड करता हूं और इसके बाद मैं इसकी वाइणिंग करता हूं वाइणिंग करने के लिए मेरा जो परसनल इस्फिरियंस है मैं किस तरह से वाइणिंग करता हूं अस इसके चोब सलाटे बैठाया और सबसक्ति बहुत असान तरीका है यह बहुत असान तरीका है अभी मैं पेपर लगाकर दिखाता हूं कि इस तरह से लगा होता है। So guys मैं इसको पेपर लगाता हूं देख पर हूंँगे, इस sub met paper लगा देता हूं। अभी में लगा देता हूं और guys अगर आपका यह coil की ओपर pay per नहीं जाता यह तो आपको इस तरह से जो है आपको क्वाइल को इस तरह जो है खीच लेना है आगे पीछे करना तो पेपर आपका आराम से चला जाएगा देख पार होंगे मैं इसको जो है आराम से डाल लेता हूँ यह देख पार होंगे मैंने इसको अराम से डाल दिया देखła होंगे आप आप को क्वाइल को को है मैंने डाल दिया उसके उपर पेपर दिया कितना आसान तरीका है अगर आपको वाइंडिंग का तरीका जानना है किस तरह से चाहिए जितनी मोटी कॉयल हो पैसर प्वाइब किया जाता है इसमें आपके हांगी और जो आपको काफी बड़ी बड़ी आपको दिखाता हूं पूरी तरह से, सो गैस, जैसा कि आप देख पहोंगे, हमने इस कोरा को वाइन कर लिया है, सो गैस, अभी हम इस वाली को भी वाइन करेंगे अच्छे से, पार होंगे, Elektroni को कितना अच्छे से वाइन किया है, तो इसी तरह मैं देख पार हूंगे किस तरह इसको आपको पतला कर लेना यह चाहे तो आप इसको इसकी जॉइंट को यह जो हमने बांदा इसमें ताकी कौईल इधर उधर नहों तो इसको आपको इसको हटा लेना है मां भी इसको अटा गर दिखाता हूँ हटाने के बाद हैं का फोको connections का ध्यान दे देना है अगर आपका इनर है तो ये वाला जो आपका जाएगा ना तो इसी साइड जाएगा तो आपको सोगें जाता है तो फिर आपका जो है मोटर नहीं चलेगा और मोटर आप अर्वर हीट होगा कुछ भी हो सकता है मोटर आपका खराब हो जाएगा इसी थ आपको देख पारोंगे यह पतला है देख पारोंगे इसको आपको पतला करना इसी थो यह देख पारोंगे और इसको आगी की के तरब ढखेल दूंगा क्वाइल कोौं की देख पारोंगे किस तरह से इसकी वाइणिंग कर रहा हूंी का गारा έχवे में दोनों साइट की क्वाइलेण चली जाएंगी और इसके बाद यह जो पेपर लगा लेना है मैं आपको पेपर लगाने का तरीका भी बताया हूं पेपर कोई भी हो पेपर को आपको ऐसे 20 से मोड़ लेना है इस तरह से पूरी तरह से नहीं मोड़ना है वनना पेपर खराब हो जाएगा पेपर जो है सलाट के बाहर आ जाएगा तो इस तरह के ध्या किया जाता है यह बहुत आसान तरीका है क्वाइल डालने का आप इस तरह क्वाइल डाल सकते हैं और मुझे आप कमेंट कर दीजेगा मैं आपको मोटरों की किस तरह से आसानी से वाइनिंग किया जाता है क्वाइले आसानी से किस तरह जाती है मैं आपको अच्छे से बता दू वार्णिश डालने के बाद जो है इसमें जो है आपका पेपर बनाना पड़ता है अच्छे से इसको बैठाना पड़ता है सलाट पत्ती की मदद से तो इन सब चीजे ऐसे काम करती है गैस देख पर होंगे इसको भी मैं डाल रहा हूं यह बहुत आसानी तरीके से चले जाते है अगर आपका नहीं जाता है तो आप इसको जो है इस तरह कॉयल को आगे पीछे करके इसको डाल दीजी देख पार हों कि तो बहुत धीली कोयल है यह तो आसानी से ऐसे ही चली जाएगी देख पार होंगे बागी जब बहुत ज्यादा होती है तो इस तरह कपन्द मैं आपको सारी चीजे बताऊं आप उचे comment कर देजिएगा और comment करके बतायेगा अगर आपको winding video चाहे तो बताइएगा मैं किस तरह से winding करताओ बड़ी motor के चोटी motor के और सबसे चोटी motor होते जिन में हाथ अंदर नहीं जाता तो उसको किस तरह से wind किया जाता है मैं आपको को बहुत step by step बताऊंगा और आपको कोई दूसरे चैनल में जाने क्यों सकता नहीं होगी सो गैस देख पा रहा हूंगे हमने किस तरह से वाइंड कर दिया है अभी हम इसके connections कर लेंगे और इसको बांद देंगे बांदने के बाद इसको सुखा देंगे सुखाने के बाद इसक चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकन जरूर दवा दें ताकि इसते एक लेटेस्ट वीडियो आप तक हमिसा पहुंचते रहें सुखाई साथ के लिए इतना ही मिलता हूं आप से नेक्स्ट वीडियो है तब तक के लिए बाए दोस्तों